Mainpuri में होने जा रहे विधानसभा उपचुनाव के लिए आगरा से होमगार्ड का जत्था डाइट से हरी झंडी दिखाकर रोडवेज बसों से रवाना किया गया। एडिशनल पुलिस कमिश्नर केशव कुमार चौधरी और डीआईजी होमगार्ड संजीव शुक्ला ने जाने से पहले होमगार्ड्स को चुनाव में ड्यूटी कराने का पाठ पढ़ाया। Mainpuri की करहल विधानसभा में 20 नवंबर को उपचुनाव कराने के लिए आगरा से होमगार्ड रवाना किए गए। जाने से पहले एडिशनल पुलिस कमिश्नर केशव कुमार चौधरी और डीआईजी होमगार्ड संजीव शुक्ला ने होमगार्ड को सकुशल चुनाव कराने के बारे में डाइट में ब्रीफ किया। अधिकारियों ने कहा कि चुनाव 20 नवंबर को होना है, लेकिन रविवार को रवाना किया गया है। तीन दिन होमगार्ड को ड्यूटी करनी है। चुनाव के दौरान किसी भी पार्टी या प्रत्याशी से किसी भी तरह का वार्तालाप नहीं करेंगे, सिर्फ अपनी ड्यूटी से मतलब रखा जाएगा।
अभी विधानसभा उपचुनाव चल रहा है और यहाँ आगरा से होमगार्ड की ड्यूटी Mainpuri में लगी हुई है। आज यहाँ से होमगार्डों को रवाना किया गया है और उसी के दृष्टिगत उनकी ब्रीफिंग की गई है कि चुनाव आयोग के निर्देशों का पालन करते हुए अपनी ड्यूटियों का निर्वहन करें और निष्पक्ष, भयमुक्त और शांतिपूर्ण मतदान संपन्न करा के वापस लौटें।
Mainpuri जिले के करहल में चुनाव के लिए आगरा से 225 होमगार्ड 5 रोडवेज बस से रवाना किए गए हैं। एडिशनल पुलिस कमिश्नर केशव कुमार चौधरी और डीआईजी होमगार्ड संजीव शुक्ला ने हरी झंडी दिखाकर होमगार्ड को बसों से रवाना किया। जाते समय अधिकारियों ने होमगार्ड्स का हाथ हिलाकर अभिवादन भी किया। सकुशल चुनाव कराने के बाद होमगार्ड का सम्मान भी किया जाएगा।
अभी यहाँ Mainpuri के उपचुनाव के लिए आगरा जनपद से 225 होमगार्डों को रवाना किया गया है और ये एक जनपद से हमारी ये जो संख्या है 225 है। इसी तरह अलग अलग जनपदों से अलग अलग संख्या के आधार पे उनको वहाँ भेजा गया है बाई इलेक्शन के लिए। इलेक्शन में होमगार्डों की भूमिका बड़ी अहम रहती है, महत्वपूर्ण रहती है और चूँकि हम लोग के यहाँ होमगार्ड की रिक्तियों की संख्या काफ़ी ज़्यादा हो गई, इसलिए उस जनपद के साथ साथ अन्य जनपदों से भी होमगार्ड जवानों को भेजने की आवश्यकता पड़ रही है।
आगरा जिले से 225 होमगार्ड Mainpuri विधानसभा उपचुनाव के लिए भेजे गए हैं। इसी तरह अन्य जिलों से भी कई स्थानों पर होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए होमगार्ड रवाना किए जा रहे हैं। Mainpuri चुनाव में ड्यूटी के लिए जा रहे होमगार्ड में उत्साह दिखाई दे रहा था। चुनाव ड्यूटी में भेजे गए होमगार्ड्स के खाने और रहने की व्यवस्था पुलिस की तरफ से की गई है। सी न्यूज के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।